जै मतदी कैसे हो सारे बढ़िया मैं भी बहुत बढ़िया और आज बड़ी खुशी के साथ आप लोगों के सामने आई हूँ क्योंकि मेरे जो लास्ट दो वीडियो गये हैं उन पर बहुत अच्छे व्यूज आए हैं और जो लास्ट वीडियो गया संकट सकट चौर्थ व्रत का जो मैंने अपलोड किया था तो उस पे तो बहुत ही जादा व्यूज आए हैं मतलब मेरे लिए तो वो बहुत जादा है अगर आप लाखों में व्यूज जिनके आते हो उनसे कंपैरिजन करोगे तो वो कुछ भी नहीं है बट मेरे वीडियो पे जो रेगुलर्ली जो व् हैं तो बाकी जो मेरे वीवेर्स हैं उनसे कहना चाहूंगी कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा और साथ ही मेरे कुछ पहले के वी वीडियो हैं जो कि आप ल को बताऊंगी शेयर करूंगी आप लोग के साथ में कि पॉम पॉम मैंने किस तरह से बनाया था तो वो आप लोग के साथ शेयर करूंगी पूरा प्रोसेस और मैंने जो पॉम पॉम बनाये थे वो किस तरह से लग रहे थे तो उसको देखने के लिए सबसे पहले आप ये एक वीडियो देखिए छोटा सा जिसमें की जो मैंने पॉम-पॉम बनाये हुए थे वही यूज हुए है तो चलिए चलते हैं वो पहले वो वीडियो देखते हैं उसके बाद हम पॉम-पॉम मैंने किस तरह से बनाया था वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी पॉम-पॉम बनाने के लिए हमें चाहिए कलरफुल पेपर, ग्लू, टेप, सेजर एंड शीट कटर और मैंने ये पैकिंग पेपर वो भी यूज किया है और चाहिए हमें न्यूस पेपर तो चलिए अब शुरू करते हैं सबसे पहले हम न्यूस पेपर को फोल करके कट कर लेंगे तो इस तरह से हमारे पास पेपर आजाएंगे फोर फाइफ पेपर आपको लेना है और उसको फिर रोल करकर उसकी स्टिक तयार करनी है तो चलिए करते हैं इस तरह से paper को roll करना है आपको और हमारी stick तयार हो जाएंगी जिस पर की हम pom pom बनाएंगे इस तरह से आपको ये 4-5 layer है papers की जो मेरे fold करके cut किये होए है तो इस तरह से आपको roll roll करके उसको stick बनानी है और उसके बाद glue और tape से उसको अच्छे से pack कर देना है ताकि वह open ना हो कही तो मैं यह पहले ग्लू लगा रही हूँ क्योंकि पेपर की 4-5 लेयर है तो वह पहले इस्टिक करना हूँ यह अच्छ से इस तरह से हमारी स्टिक तयार हो जाएंगी तो यह अभी पॉंपुम का आधा पार्ट तयार हुआ है अभी आगे की प्रॉसेस करते हैं अब लेना है हमें पेपर कलरफुल पेपर तो इसको सबसे पहले हम फोल्ड करेंगे और कट कर लेंगे यह दो पार्ट में हमारे पास पेपर आ गया है अब इसको भी हमें तीन चार तरह से फोल्ड करके जिस तरह से न्यूस पेपर कट किया था मैंने तो वह मैंने आपको शोनी किया था तो अब इस पेपर को देख लीचे इस तरह से फोल्ड करके हमें कट करना है तो यह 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 इस चीज का ध्यान रखेगा अगर आप उपर तक निकल गए पूरा आपने कट कर दिया तो बिकार हो जाएगा तो यह आपको एक आप मार्क बना लीजेगा कि यहां तक कट करना है तो बस मुझे यहीं तक कट करना था अब ध्यान रखकर अब मैं इसको फोल्ड कर रही हूँ फिर से मैं जो कट लगाऊंगी वो भी उसी पॉइंट तक ही लगाना है फिर से कट करती हूँ इसको अब मैं इसे scissor से cut करूँगी जिस point तक मैंने यहां cut किया है उसी तरह से पतली-पतली strip में मुझे cut करना है बस उसी point तक पूरा cut कर देंगे तो sheet बेकार हो जाएगी बस यहां आकर stop होना है इस तरह से मैं पूरा cut कर दूँगे इसको यह cut हो चुका है यह frill हमारे पास तयार है अब मैं इसको open करूँगी तो यह दो पार्ट में आ जाएंगे और इसको भी मैंना बीच में से cut कर लूँगी cut से means divide कर दूँगी अलग-अलग चार पार्ट में divide कर लूँगी क्योंकि जब मैं stick के उपर इसको फोल्ड करूँगी तो प्रॉब्लम नहीं होगी एक एक लेयर को फोल्ड करके फिर मैं टेप से उसको मतलब अच्छे से टेप लगा दूँगी ताकि यह open ना हो बार बार निकले ना तो इस तरह से आपको फोल्ड करना है जो stick हमने तयार की हुई है उस stick एक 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 लोगा ने ओपके लियर को लगाने कि बाद में आपको तेप से ज जोइन करते जाना है टाकि यह निकलेना बार बार तों यह लगा दिया मैंने और अब हम लोईंगे जो मैंने पैकिंग पेपर लिया था ग्डोल्ड कलर का उस से हम भॉप्र्ल we gonna थोड़ा मU्श्किल होता है पैक इस फेल बनाना क्योंकि यह बहुती बार इधर से ओफ़ीघिता है भीजार की इधर से लिड幾ए पटता है पड़ता है पेपर से एजी पटता है वाशब साफ़ील पड़ा tato SHY didn't – इस प्रें यह देकल बन गई है और एक ही लिया है मैंने यह एक ही पोर्शन लगाऊंगी इसका golden ताकि मतलब बीच में शाइनिंग शाइनिंग से लगेगी तो अच्छा लगेगा तो इसको रोल फोल्ड करने के बाद मैं इसको भी टेप से स्टिक कर दे रही हूं उसके बाद में मैंने बाकी लेयर लगाई जो पेपर की लगानी थी और वीडियो को like share and subscribe करना बिल्कूल भी नहीं भूलेगा आप लोग वीडियो देखते हैं देख रहे हैं वीव आ रहे हैं मेरे वीडियो उसपे तो आप लोग प्लीज subscribe जरूर कीजेगा पाकी मिलती हूं आप लोग उसे next vlog में बाइ-बाइ